अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू दिस वीडियो। तो आज मैंने सुबह सुबह ही व्लॉग स्टार्ट कर लिया है, बड़े काम करने हैं तो चलें जी शुरू करते हैं।
मैंने सोचा है कि चलो ओवन भी साफ़ कर लेती हूँ, तो ये मैं यूज़ करूँगी elbow grease oven cleaning kit. तो ये आगे भी मैंने यूज़ की थी और बहुत ही ज़बरदस्त प्रोडक्ट है ये, और इसका पूरा मैंने डिटेल में रिव्यू शेयर किया था क्लीनिंग का। ओवन के अंदर मैंने लगा दी है और ये मैंने इस तरह से न्यूज़पेपर बिछा दिया है ताकि जो भी गिरे बाहर अगर कुछ तो फिर जो है ना नीचे फ्लोर बोर्ड ख़राब ना हो। तो यहाँ पर देखें कि अभी मैंने सिर्फ लगा कर छोड़ा ही है तो इसकी जो ग्रीस है ना वो मेल्ट होना शुरू हो गई है। तो यहाँ पर इधर ये भी जो है ना काफ़ी गंदा हुआ है, काफ़ी मैं दूसरी चीज़ों में बिज़ी थी जिसकी वजह से ये बेचारा इग्नोर हो गया है। तो आज मैंने सोचा कि चलो इसको भी लगा कर ना छोड़ देती हूँ, मौसम अच्छा है तो ये भी साथ साथ साफ़ हो जाएगा। और जो ओवन की ट्रेज थी और जो ऊपर गैस स्टोव जो है उसके ऊपर जो चीज़ें होती हैं फ्रेम से लगे होते हैं वो सारे मैंने उनको भी लगा कर ना अच्छे तरीके से तो इधर बाहर रख दिया है ताकि जो है ना अच्छे से साफ़ हो जाए। तो मैं इनको इधर ही बाहर ही रहने दूँगी, तो इधर ही मैं इनको क्लीन करूँगी ताकि अंदर जो है ना कोई चीज़ ख़राब होने का ख़तरा ना हो। और बेलन की भी हालत काफ़ी ख़राब हो चुकी है तो इस बेचारे को भी साफ़ करना है। तो ये वाला इतना अच्छा नहीं है, इसकी मुझे लगता है कि शायद इतनी क्वालिटी अच्छी नहीं है, तो काफ़ी ज़्यादा ना इसके साथ स्टिक हो जाती है, रोटी बनाते हुए आटा जो है वो स्टिक हो जाता है। तो चलो इसको मैं गीला करके छोड़ दूँगी थोड़े टाइम के लिए, तो फिर बाद में जो है ना इजीली साफ़ हो जाएगा, क्योंकि आज मुझे रोटी नहीं बनानी, धूप अच्छी है तो ये सूख जाएगा। वैसे ये लकड़ी की चीज़ें जो होती हैं ना ये काफ़ी टाइम लेती हैं सूखने में, तो इसीलिए ना मैं उसी दिन जिस दिन मुझे पता होता है कि आज खाना नहीं बनाना तो फिर मैं इसको साफ़ करती हूँ। पास्ता बनाया था रात को तो वो है, और कुछ और भी लेफ़्ट ओवर पड़ा हुआ है फ्रिज में तो वही वाला यूज़ करेंगे, तो ये काम भी मैं फिर आज कर लूँगी। तो बाकी अभी बर्तन धोने वाले सिंक में पड़े हुए हैं, मैं वो वॉश कर लेती हूँ, फिर हलीमा का टाइम हो जाएगा। आज मुझे कमीज़ की कटिंग करनी है तो सिलाई का काम मैं उसी दिन करती हूँ जिस दिन मुझे पता होता है कि आज खाना वगैरह बना हुआ है, तो कोई और ऐसा काम नहीं है जो ज़रूरी है, तो आज जो है ना मैं कोशिश करूँगी कि कमीज़ की कम अज़ कम कटिंग कर लूँ। तो अभी जो है मैंने कमीज़ का कपड़ा जो है टेबल पर बिछा लिया है। मैं देख रही थी कि इसकी डिज़ाइनिंग कैसे है और कैसे इसकी कटिंग करनी है। मैं सोच समझ कर कटिंग करूँगी कि फिर बाद में कटिंग करने के बाद पता चले ना कि ये कर दिया है तो फिर मसला होता है। बेहतर है कि पहले बंदा सोच समझ कर ना इसकी कटिंग करे। पहले मैंने चेक करना है कि इसकी लेंथ कितनी मुझे चाहिए और फिर उसी हिसाब से जो है मैं इसको कट करूँगी। और दूसरा पॉइंट जो है ये है कि इसका जो है ना गला इस तरह से बना हुआ है, तो ये जो है ना कटिंग करते हुए ध्यान रखना है कि ये सेंटर में ही आना चाहिए और ये इस तरह से डिज़ाइन भी बना हुआ है। तो मैं इसकी जो है ना कटिंग पहले फ्रंट पार्ट की कटिंग करूँगी और उसके बाद फिर बैक की करूँगी, क्योंकि बैक वाला जो पार्ट है वहाँ पर थोड़ा सा तिरछापन है इधर जो है, तो फिर पता नहीं है कि शायद जो है अच्छे से ना कट हो, दोनों के साथ कर दूँ तो फिर इसलिए मैं इसको अलग से कट करूँगी ताकि फिर जो है ना अगर कोई प्रॉब्लम आ जाए तो उसको फिर सॉल्व किया जा सके आसानी से। और यहाँ पर जहाँ डिज़ाइन ख़त्म होता है ना, यहाँ से ऊपर मैं तकरीबन पाँच इंचेस ज़्यादा fabric लूँगी यहाँ से, क्योंकि यहाँ पर जब गले की कटिंग होगी, जो भी डिज़ाइन आपने बनाना हो वो आपकी अपनी मर्ज़ी है, तो फिर जो है ना उसके लिए थोड़ा सा एक्स्ट्रा मार्जिन आपको छोड़ना है और साथ में कुछ सिलाई में भी कपड़ा आ जाएगा। नीचे जो दामन वाली साइड है वहाँ पर जो है पाइपिंग हुई है तो मैं इसको कट नहीं करूँगी। यहाँ से इसकी जो है ना ये रेडी है, सिर्फ बैक पार्ट की जो है उसका दामन बनाना है। तो यहाँ पर मैं सिलाई वगैरह लगा दूँगी। तो ये इस तरह से कच्ची सी सिलाई लगी हुई है, लेकिन इस तरह से पाइपिंग इसकी लगी है तो मैं इसको उतारूँगी नहीं। तो बस यही चीज़ें हैं ध्यान में रखने वाली। तो बाकी साथ साथ मैं इसकी जब कटिंग वगैरह कर लूँगी तो साथ शेयर कर दूँगी बाद में। बैक पार्ट की मैंने कटिंग करके उसको अलग कर दिया और देखें कि यहाँ पर भी इसमें भी फ़र्क आ रहा है। मैंने ये जो लाइन बनी हुई है ना इसी के बराबर रखकर कट किया था, इसके बावजूद जो है इसमें भी फ़र्क आ गया है। तो चलें जी फिर देखेंगे कि इसको मैं कैसे स्टिच करती हूँ, <laughs> सही होता है या नहीं, इसकी फाइनल लुक कैसी बनती है, तो वो मैं फिर शेयर करती रहूँगी ना साथ साथ। मैंने मार्किंग सारी कर ली है, नीचे से मैंने रखा है जितना दामन उसी हिसाब से यहाँ पर मैंने मार्क लगाया था, फिर उसके बाद इस ये बाकी निशान जो है वो लगाए हैं। तो डिटेल में एक वीडियो मैंने सिंपल कमीज़ की cutting and stitching शेयर किया था, ट्यूटोरियल फॉर बिगिनर्स, तो अगर आप चाहें तो वो देख सकते हैं, तो उससे आपको आसानी से समझ में आ जाएगी। तो मैं सिर्फ यहाँ पर बता देती हूँ, यहाँ पर मैंने तकरीबन आठ इंचेस का जो है ये तीरा रखा है अभी, तो और क्योंकि अभी गले की कटिंग वगैरह होगी ना तो इसलिए मैंने एक्स्ट्रा रखा है कि कटिंग करते हुए कोई फ़र्क लग जाए ना तो फिर बंदा कर सकता है। अगर पहले ही आप ज़्यादा कट कर दोगे तो फिर जो है आप फिक्स नहीं कर सकते प्रॉब्लम को। तो यहाँ पर ये मैंने गोलाई का भी निशान लगा लिया है, जो आर्म होल की गोलाई होती है वो, और ये जो चेस्ट का निशान है वो भी मैंने, मैं थोड़ा सा लूज़ कुर्ता टाइप में बनाऊंगी तो इसलिए मैंने ज़्यादा लूज़ रखा है, क्योंकि नीचे जो दामन पर मैंने दिखाया था ना कि दामन पर उसकी एम्ब्रॉयडरी है, एम्ब्रॉयडरी तो नहीं, एक डिज़ाइन सा बना हुआ है, मैं दिखाती हूँ। तो इस डिज़ाइन को जो है ना मेरी कोशिश है कि सारा ही अंदर आ जाए, इसको कट ना करना पड़े, तो इसलिए ना फिर इसी को मद्देनज़र रखते हुए बाकी सारे जो मार्क हैं वो मैंने लगाए हैं कटिंग के। यहाँ पर ये वाला चेस्ट का मार्क हो गया है, ये वेस्ट का हो गया है। यहाँ पर जो चाक बनेंगे नीचे वाले यहाँ पर, तो मैं चाक जो है वो ज़्यादा ऊपर नहीं रखती, मुझे अच्छा लगता है थोड़े से नीचे हो तो वो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि फिर हो सॉरी नज़र नहीं आ रहा होगा आपको। यहाँ पर ये जो है मार्क मैंने चाक के लिए रखा है, ये बारह इंचेस पर है तकरीबन, तो ये इधर रखा है। तो ये जो है ना मैं ज़्यादा ऊपर नहीं रखती, थोड़ा सा नीचे अच्छा लगता है, क्योंकि जो है ना फिर यहाँ से ऊपर थोड़े से होना तो मुझे वो अजीब से लगते हैं, मुझे पसंद नहीं है, तो इसलिए मैं थोड़े से नीचे की तरफ रखती हूँ। तो ये मार्क वगैरह मैंने लगा लिए हैं सारे। तो यहाँ पर जब गोलाई मैंने दी है ना, ये मेरे लिए मुश्किल काम होता है गोलाई देने वाला। ये सारी प्रैक्टिस की बात होती है, जितना आप ज़्यादा स्टिचिंग करते हो उतना जो है ना आप परफेक्ट हो जाते हो। और ऐसे ही मैंने जो है ना यहाँ से मार्क लगाया था, फिर इधर और बॉक्स बना लिया है यहाँ पर, तो इस तरह से सीधा कॉर्नर वाला। यहाँ पर मैं कोशिश करूँगी कि इसके निशान अच्छे से नज़र नहीं आते। चलो ये मैंने मार्क इस तरह से लगाया था, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर ये तकरीबन वन इंच का है, तो इसको मैंने इधर से लगाया है। तो इस तरह मैं ना फिर गोलाई आराम से दे लेती हूँ, जिस तरफ से मर्जी आते हैं उधर से देना चाहें उधर से दे लें, इधर से देना चाहें तो इधर से। तो यहाँ पर फिर आस्ते आस्ते आप ये वाला जो निशान लगाया है ना, इसके ऊपर से आप गोलाई दे लें, तो आराम से आप इस तरह से गोलाई की शेप दे लेते हैं। तो इस तरह से मैंने ये वाले निशान लगा लिए हैं, इसको कट कर लूँगी। गला जो है यहाँ से अभी मैंने इसको कट नहीं किया, इसको भी मैं वैसे ही बॉक्स बनाऊंगी और उसके बाद गोलाई की शेप में कट कर लूँगी। लेकिन अगर आपने कोई डिफरेंट डिज़ाइन बनाना है तो फिर उस हिसाब से आपने यहाँ से कटिंग करनी है। मैंने ऑलरेडी एक्स्ट्रा fabric छोड़ा है इसमें जो मैंने मार्किंग लगाई है, लेकिन अगर आप पूरे फिटिंग के निशानों पर मार्किंग लगा रहे हैं तो यहाँ पर आप एक इंच या डेढ़ इंच का फासला छोड़ के यहाँ पर एक और मार्क लगा लें या दो इंचज़ का कर लें। यहाँ पर मैं डेढ़ इंचज़ का कर लेती हूँ। एक इंच भी काफ़ी होता है, लेकिन यहाँ पर आप निशान लगा लें उसी हिसाब से जो आपने फिटिंग के निशान लगाए हैं उसी तरह। और उसके बाद जो है ना, ये सेकंड जो निशान लगाएंगे ना उसी से कट करना है, तो ये फिर आपका मार्जिन होगा होगा सिलाई का। तो इसी तरह अगर आप कट कर देंगे ना तो फिर वो आपकी kameez ज़्यादा फिट हो जाएगी, क्योंकि आपने फिटिंग वाले मार्क जो लगाए थे उसी से कट कर दिया है। तो सिलाई का मार्जिन हमेशा जहन में रखें जब भी कटिंग करें। तो अभी मैं फ्रंट पार्ट की कटिंग कंप्लीट करती हूँ और फिर बैक पार्ट की आसान हो जाती है कटिंग, क्योंकि ये वाला पार्ट जो कट कर लेंगे फिर उसके ऊपर रख कर आसानी से फिर उसकी कटिंग कर लूँगी मैं।
अगर आपने वीडियो यहाँ तक देख ली है और लाइक नहीं किया अभी तक तो लाइक कर दीजिएगा, इससे जो है ना मोटिवेशन मिलती है। कमेंट्स में भी बताया करें कि आपको वीडियो कैसी लगी। अगर कोई क्वेश्चन माइंड में है तो वो भी आप पूछ सकते हैं, इससे मुझे खुशी मिलती है और मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि आपके लिए अच्छी वीडियोस लेकर आऊँ।
अच्छा जी, रात हो गई है तो काफ़ी टाइम हो चुका है, लेकिन मुझे जो है ना सुकून नहीं आ रहा था। मैंने सोचा कि मैं साफ़ करके ही फिर ना आराम से सोऊंगी। तो जो है मैंने अभी साफ़ किया है। आज थोड़ी सी जो ना ये वाले स्टैंड्स अभी रह गए हैं, ये साफ़ नहीं हुए सही से, तो मैंने थोड़ी सी कंजूसी की आज। <laughs> मैंने लगाई थोड़ी थी, थोड़ी मैंने वो बचा ली थी क्योंकि आगे भी थोड़ी बची हुई थी तो वो भी मैंने डाली थी। लेकिन यह है कि आज मैंने इतनी वो लगा कर ना छोड़ दिया, गौर नहीं किया ना। तो इसको जो है साथ साथ देखते रहे कि जहाँ पर ड्राई हो जाए वहाँ पर दोबारा से वो ज़ाहिर है इधर इकट्ठी हो जाती है ना, यहाँ से स्पंज के साथ दोबारा उधर लगा दे तो फिर जो है ना उससे साफ़ हो जाएगा। लास्ट टाइम मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया था, लेकिन इस दफ़ा मुझे थोड़ी सी ये रही है कि ये वाला अच्छे से साफ़ नहीं हुआ, बाकी तो ठीक हो गया है। जहाँ से साफ़ हुआ है बहुत अच्छे से, यहाँ पर मैंने थोड़ा सा ज़्यादा स्पंज के साथ रगड़ा है तो इसकी वजह से ना साफ़ हो गया है, लेकिन ये वाली साइड अच्छे से नहीं हुई। चलो कोई बात नहीं, लेकिन बीच में से बहुत अच्छे से साफ़ हो गया है। एक ट्रे अच्छी साफ़ हो गई थी और बाकी जो ऊपर गैस के थे ना वो भी अच्छे से साफ़ हो गए थे। सिर्फ जो है एक ट्रे जो है अभी उसमें था, तो मैंने सोचा कि रगड़ने से बेहतर है कि उसको दोबारा से लगा के रख दूँ, तो उसको मैंने बाहर ही उसी बैग में दोबारा वो लगा कर तो रख दी है। तो सुबह तक इंशाल्लाह वो भी साफ़ हो जाएगी। तो चलो हो गया ये वाला काम।
Gives a thumbs up to this video.
ये वाले फ्रेम मैंने डाले थे तो ये भी अच्छे से साफ़ हो गए हैं, चमक आ गई है इनमें एक। तो अभी तो लाइट चल रही है ना तो इस वजह से लग रही है, लेकिन ये है कि बहुत अच्छे से हाथ लगाकर फील करो तो पता चलता है कि अच्छे से साफ़ हो गया है। क्योंकि मैं अब रात हो चुकी थी, बाहर अच्छे से नज़र नहीं आ रहा था, तो कहीं कहीं पे ना स्पंज अच्छे से मैंने वो नहीं वो लगा पा रही थी, जिसकी वजह से ना थोड़े थोड़े निशान रह गए हैं तो वहाँ पर भी फिंगर के साथ ऐसे रगड़ो तो वो चिकनाई सारी निकल आती है। इतनी जो है ना सॉफ्ट हो गई थी। और ये है ट्रे, ये इसकी बैक साइड है तो ये देखें कि एक दाग भी इस पर नहीं रहा माशाल्लाह से बहुत अच्छे तरीके से साफ़ हो गई है। यूँ लगता है कि बिल्कुल न्यू है। और ये है इसकी सीधी साइड, इसको मैंने सीधा कर लिया है और ये देखें कि कितनी ही प्यारी लग रही है माशाल्लाह से साफ़ सुथरी हो गई है। अब सारा मैंने इसको सेट कर लिया है, ट्रे वगैरह भी, ये फ्रेम भी इधर मैंने इसके लगा दिए हैं। तो इस तरह से बाहर से देखने से आपको बिल्कुल भी पता नहीं चलता कि अंदर इसके कोई दाग भी रह गए हैं। यूँ लगता है कि बिल्कुल ही साफ़ हो गया है। अगर वो मैं दाग आपको ना दिखाती तो आपको पता नहीं चलना था इस तरह से देख कर लेकिन जो है मैं आपको सच्चा और अच्छा रिव्यू देना चाहती हूँ ताकि आपको पता चले कि कभी कभी होता है, ऐसा भी हो जाता है कि कोई चीज़ एक दफ़ा आप इस्तेमाल करते हो तो इसी तरह बंदा सीखता है <laughs> कि एक दफ़ा चीज़ अच्छे से आप पूरे रूल्स उसके जो डायरेक्शन होती है वो सारी फॉलो करके ना करते हो और फिर आपको ओवर कॉन्फिडेंस हो जाता है कि मैं अब कर लूँगी तो फिर हो जाती है। तो वो जो लिक्विड है ना वो सारा ही डालना है ताकि अच्छे से साफ़ हो जाए। तो मैंने थोड़ा कम डाला था जिसकी वजह से ना अच्छे से साफ़ नहीं हुआ। तो चलो कोई बात नहीं, लेकिन आगे से बहुत बेहतर हो गया है। काफ़ी टाइम से मैं जब भी ओवन खोलती थी ना तो मेरा होता था कि उफ अल्लाह ये भी साफ़ करने वाला है। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि ये वाला काम भी हो गया, साफ़ हो गया है। ये है वो ट्रे जो रात को मैंने दोबारा इसको लिक्विड लगा कर रखा था, ये सही से साफ़ नहीं हुई थी। तो अभी मैं देखने आई थी कि क्या हालात है इसके, लेकिन लगता है कि अब साफ़ हो जाएगी इंशाल्लाह। लेकिन बहुत ज़्यादा सर्दी है बाहर, कोहरा पड़ा हुआ है, बहुत ज़्यादा सर्दी है। ये देखिए कि यूँ लगता है कि स्नो है। अंदर से बैठ कर देखना तो बड़ी अच्छी लगती है, लेकिन जब बाहर निकले ना अल्लाह इतनी फ्रीजिंग कोल्ड है, बहुत ज़्यादा सर्दी है। अभी यहाँ पर जो गले वाला पार्ट है, यहाँ पर मैंने इसकी पट्टी लगा ली है इस तरह से, और इसको इधर से कट कर लूँगी। पहले मैंने सिलाई लगा दी है इस तरह से, गले की मैंने कटिंग की थी और उसके बाद ये पट्टी अटैच करके सिलाई लगा दी है। अब आराम से इसको कट कर दूँगी। तो यहाँ पर मैं बनाऊँगी बैंड कॉलर। बैंड कॉलर के आगे भी हाफ बैंड कॉलर जो होता है उसकी मैंने डिटेल में वीडियो शेयर की हुई है, तो वो वही देख कर ना मैं भी बनाऊंगी इसका गला। तो बाकी जो kameez की फाइनल लुक हो, होगी ना वो मैं इंशाल्लाह अगली वीडियो में शेयर कर दूंगी, वरना ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। ऑलरेडी काफ़ी लंबी हो चुकी है, क्योंकि लाइव टॉकिंग करना जो है ना वो उससे ना फिर वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती है। वॉइस ओवर करना वो थोड़ा ज़्यादा बेहतर रहता है, लेकिन ये है कि ना वॉइस ओवर की वजह से मेरी वीडियोस लेट हो जाती हैं, तो इसीलिए मैंने सोचा कि मैं साथ साथ बातें भी करती रहूँगी और मैं जो ना वीडियो जल्दी कंप्लीट कर लिया करूँगी, तो इसीलिए मैंने इस तरह किया है। आई होप आप लोग इंजॉय करोगे। Thank you so much. बाकी भी मेरी वीडियोस जो आप लोगों को अच्छी लगी है और जो वीडियोस को देखते हो लाइक भी कर दिया करो। Thank you so much for watching. तो अगली वीडियो में फिर मिलूँगी, मैं ये व्लॉग कंटिन्यू रखूँगी, तो नेक्स्ट आपको व्लॉग यहाँ से ही स्टार्ट मिलेगा फिर। ठीक है, अल्लाह हाफिज़।